हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. बात करेंगे दोस्तों प्राथमिक शिक्षक भर्ती की जो उत्तर प्रदेश में होनी है। सरकार ने सत्रह हज़ार पदों पर नई भर्ती का ऐलान तो कर दिया है, लेकिन छात्र इससे बिल्कुल भी संतुष्ट नहीं हैं और छात्रों की मांग है कि संतानवे हज़ार पदों पर नई भर्ती होनी चाहिए। बात करेंगे दोस्तों कि क्या सत्रह हज़ार में और भी पद जुड़ सकते हैं, कैसे जुड़ेंगे, हमें और आपको क्या करना है, साथ ही साथ इन पदों पर विज्ञापन कब आएगा, आपको सारी जानकारी दी जाएगी डिटेल में और इसके लिए योग्यता क्या होने वाली है। लास्ट तक बने रहिए, सारी चीज़ें बिल्कुल लेटेस्ट और ऑथेंटिक आपको बताई जाएंगी। चक्षु पब्लिकेशन लेकर आ गया है सुपर टेट 2022 के लिए बेस्ट बुक। प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए दोस्तों ये किताब आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। सभी विषय यहाँ पर कवर हैं प्राथमिक शिक्षक भर्ती के। साथ ही साथ अड़सठ हज़ार पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार पेपर का यहाँ पर सोल्यूशन भी है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस चार्ट में दोस्तों आप समझ पाएंगे क्लियरली कि किस विषय से कितने नंबर का सवाल शिक्षक भर्ती की परीक्षा में पूछा जाता है। तो यदि आप प्राथमिक शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं उत्तर प्रदेश में तो ये किताब आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। तो सुपर टेट के लिए गाइड बुक तो चक्षु पब्लिकेशन की आती ही आती है, इनका प्रैक्टिस सेट भी आता है जो आपकी परीक्षा में काफ़ी मदद करेगा। इन किताबों को खरीदने का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है और यदि आपको ऑफलाइन लेना है मार्केट से तो वहाँ पर भी ये इजीली अवेलेबल हो जाएगा। तो सहायक अध्यापकों के सत्रह हज़ार पदों पर भर्ती का ऐलान तो हो गया है, लेकिन इतने पदों पर छात्र भर्ती नहीं लेना चाहते हैं। ये काफ़ी कम पद हैं और मांग संतानवे हज़ार पदों की हो रही है। सत्रह हज़ार ये तो वो पद हैं जो एक लाख सैंतीस हज़ार में से बच गए, छः हज़ार को दे दिया गया उनहत्तर हज़ार में जोड़ने के लिए और बचे जो पद वो हैं सत्रह हज़ार और इस पर नई भर्ती का ऐलान सरकार कर चुकी है। सबसे पहले बात करें ये भर्ती कब आएगी, तो ये भर्ती यूपी टेट के बाद आएगी। मैंने आपको कल ही बता दिया था। पहले यूपी टेट की परीक्षा होगी तेईस जनवरी को, पच्चीस फरवरी को इसका रिजल्ट आएगा और सरकार प्लानिंग कर रही है चुनाव के बाद यानी अगले शासनकाल में इन पदों पर भर्ती कराने की। तो अभी हाल फिलहाल में ये भर्ती नहीं आने जा रही है, ये बिल्कुल क्लियर है। फिलहाल की तो प्लानिंग सरकार की यही है। इक्कीस लाख जो छात्र यूपी टेट इस बार दे रहे हैं, इनमें से जो पास होंगे वो आने वाली भर्ती के लिए एलिजिबल रहेंगे। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं, उत्तर प्रदेश में सी टेट और यूपी टेट दोनों मान्य रहता है। यदि आप पेपर वन पास होते हैं तो प्राथमिक के लिए आप आवेदन कर पाएंगे। तो छात्र इस समय बैठे हुए हैं धरने पर और मांग कर रहे हैं संतानवे हज़ार प्राथमिक शिक्षक भर्ती की। और 28 दिसंबर को दोस्तों एक बहुत बड़ा प्रदर्शन होने जा रहा है नई भर्ती के लिए। पिछले 20 दिनों से अनवरत धरना प्रदर्शन तो चल ही रहा है, आपको इसकी लगातार अपडेट दी जा रही है, लेकिन अट्ठाईस दिसंबर को ये तय हो जाएगा कि पद संतानवे हज़ार होने वाले हैं या नहीं, और ये डिसाइड आप लोग ही करेंगे। जितने ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप पहुंच सकते हैं लखनऊ के इको गार्डन आप पहुंचिए, अभी से तैयारी करिए यदि आप चाहते हैं प्राथमिक में संतानवे हज़ार पदों पर भर्ती आए, क्योंकि छात्र लगातार संघर्ष कर रहे हैं, लेकिन संख्या बल होना बहुत ही जरूरी है। युवा मंच ने मांग किया है कि प्राथमिक शिक्षकों के सभी पदों को भरा जाए और अट्ठाईस दिसंबर के धरने में युवा मंच भी शामिल होगा। ये लोग प्रयागराज से लखनऊ को अब निकल रहे हैं। देख सकते हैं इस संबंध में युवा मंच का प्रेस विज्ञप्ति भी आ गई है। संतानवे हज़ार से कम पद मंजूर नहीं है। 28 दिसंबर को लखनऊ चलो। वास्तव में प्राथमिक विद्यालयों में रिक्त पदों की मौजूदा स्थिति क्या है ये सरकार बताए और सरकारी आंकड़े और यूनेस्को की रिपोर्ट पर भी चर्चा होनी चाहिए, क्योंकि यूनेस्को बता रहा है कि उत्तर प्रदेश में दो लाख से अधिक पद खाली हैं और सरकार इन पदों पर आखिर भर्ती क्यों नहीं कर रही है। खुद सरकार ने बताया था इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद हमारे पास रिक्त हैं, जब उनहत्तर हज़ार की सुनवाई हो रही थी। सत्रह हज़ार जो एक लाख सैंतीस हज़ार के बच गए हैं, इन दोनों को जोड़ दिया जाए तो लगभग लगभग सत्तर हज़ार पद तो यही हो जाते हैं। तो कम से कम सत्तर हज़ार पदों पर तो विज्ञापन आना ही आना चाहिए, इससे कम तो कुछ भी मंजूर ही नहीं है छात्रों को। और जो रिटायरमेंट वाले पद हैं, जो नए सृजित पद हैं, क्योंकि सरकार दावा कर रही है कि उन्होंने रिकॉर्ड नामांकन किया है प्राइमरी में बच्चों का, तो फिर उन बच्चों को पढ़ाने के लिए शिक्षक भी चाहिए। सभी पदों को जोड़ा जाए आराम से लगभग एक लाख पदों पर भर्ती निकल सकती है और वही छात्र मांग भी कर रहे हैं संतानवे हज़ार का। साथ ही साथ उनहत्तर हज़ार में एक और मामला है बाईस हज़ार सीटों का। ये अभ्यर्थी भी लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। जब से उनहत्तर हज़ार में छः हज़ार सीटें जुड़ी हैं, ये अभ्यर्थी और भी ज़्यादा आक्रामक हो गए हैं। कल इन अभ्यर्थियों ने सीएम का काफिला रोक लिया। इन्होंने मांग की है कि उनहत्तर हज़ार में छः हज़ार सीटें आखिर क्यों जोड़ी गई, किस नियम से जोड़ी गई और इसमें सभी पदों को यानी एक लाख सैंतीस हज़ार सभी पद उनहत्तर हज़ार में जो पास अभ्यर्थी हैं उन्हीं से ही भर दिया जाए। सत्तर हज़ार पर नई भर्ती ना आए, सभी पद इनको दे दिया जाए और नए पदों पर भर्ती आए। ये अभ्यर्थी भी अपने लिए संघर्ष कर रहे हैं और लगातार इनकी झड़प भी देखने को मिल रही है। लेकिन सबसे बड़ी मांग है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की और जो भी छात्र हैं, जो भी अलग-अलग छात्र संगठन है, सब एकजुट हो गए हैं और देख सकते हैं कि अभ्यर्थी 28 दिसंबर को हर जगह से पहुंच रहे हैं। आप भी पहुंचिए। पद जुड़ सकते हैं या नहीं दोस्तों, इसका मैं आपको सीधा-सीधा बात बताऊं। राजस्थान में इकतीस हज़ार पदों पर सरकार ने भर्ती का ऐलान किया था। राजस्थान के छात्र अड़ गए हैं कि उन्हें पचास हज़ार पदों पर भर्ती देनी होगी। लगातार छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं और पचास हज़ार पदों की मांग कर रहे हैं। साथ ही साथ आप यहाँ देख सकते हैं सचिन पायलट ने किया रीट आंदोलनकारियों का समर्थन। सीएम गहलोत को पत्र लिखकर उन्होंने रिक्वेस्ट की है कि पदों की संख्या को बढ़ाया जाए। तो देख सकते हैं यहाँ पर छात्र लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं और एक बड़ा प्रदर्शन हो रहा है और जो भी नेता हैं, जो भी पार्टियां हैं, इनका सपोर्ट भी कर रही हैं। साथ ही साथ दोस्तों जो कोचिंग संस्थान है, बड़े-बड़े टीचर्स हैं, लाखों लाखों जहां पर बच्चे पढ़ रहे हैं, सब लोग सपोर्ट में हैं, सब लोग धरने पे आ रहे हैं, इन बच्चों के खाने पीने रहने का इंतजाम कर रहे हैं। इसी तरह की व्यवस्था उत्तर प्रदेश में भी होनी चाहिए। जो भी कोचिंगें हैं सब लोग पहुँचें, सभी कोचिंग के डायरेक्टर, संस्थापक, टीचर सभी लोग पहुँचें, अपने अपने कोचिंग के बच्चों को लेकर पहुँचे, क्योंकि बच्चों ने आपको बहुत फीस दिया, बहुत आपसे पढ़ा। एक बार अब आप भी बच्चों के लिए खड़ा होइए। सभी लोग यदि 28 दिसंबर को आ गए तो दोस्तों आप मानकर चलिए कि एक लाख पदों पर सरकार भर्ती करेगी और उसका ऐलान भी करेगी। अभी सरकार नई भर्ती को लेकर सीरियस नहीं है, उनको पता है कि नई भर्ती की मांग उतनी तेज नहीं हो रही है जितना बाईस हज़ार को लेकर हो रही है, आरक्षण को लेकर हो रही है। उन्हीं सब मामलों को सरकार निपटाना चाहती है। तो आप ये मानकर चलिए कि सबको आना होगा, तभी ये मामला बड़ा होगा और सरकार इस पर भर्ती देगी। अमिताभ अग्निहोत्री जी का बहुत बहुत धन्यवाद है जो लगातार संतानवे हज़ार भर्ती की मांग अपने चैनल के थ्रू टीवी नाइन उत्तर प्रदेश पर उठा रहे हैं, डिबेट कर रहे हैं और यहाँ पर रजत सिंह को भी इस डिबेट में मौका मिल रहा है अपनी बातों को रखने के। रजत सिंह जो लगातार संतानवे हज़ार नए शिक्षक भर्ती के लिए इको गार्डन में अनवरत धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। तो अब सब एक हो जाइए, सभी छात्र, सभी संगठन, सभी बच्चे, सबको आना होगा 28 दिसंबर को, तभी दबाव बनेगा और सरकार एक बड़ी प्राथमिक शिक्षक भर्ती का ऐलान करेगी। कुछ लोग कह रहे हैं कि सत्रह हज़ार से ज़्यादा पदों पर भर्ती नहीं आ सकती क्योंकि यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का भी इसमें हस्तक्षेप है। सुप्रीम कोर्ट ने एक लाख सैंतीस हज़ार को भरने के लिए कहा है तो सत्रह हज़ार पर ही भर्ती होगी, नई भर्ती नहीं जुड़ पाएगी, इसमें विधि का अड़चन आ जाएगी। ऐसा दोस्तों कुछ भी नहीं है, सरकार के लिए कुछ भी विधि अड़चन नहीं होती है, वो जब चाहें जो चाहें वो कर सकते हैं। साथ ही सरकार ने, सुप्रीम कोर्ट ने अपने हलफनामे में इक्यावन हज़ार के बारे में जानकारी दे दी है, तो वो तो पद ऐसे ही डायरेक्टली इसमें जुड़ गए हैं, तो कोई भी विधिक अड़चन नहीं है और सरकार जो चाहे वो कर सकती है। उनहत्तर हज़ार में आखिर उन्होंने छः हज़ार पद कैसे जोड़ दिए, किस विधि के अंतर्गत इन्होंने जोड़ दिया? यानी कि सरकार से गलती हुई थी आरक्षण में और पाँच छः हज़ार जो जनरल के छात्र सेलेक्ट हुए हैं वो अयोग्य हैं, लेकिन उनको सरकार बाहर नहीं कर रही है, नए पदों को जोड़ रही है, तो सरकार के लिए कोई भी विधिक अड़चन नहीं होती है। और ये जो छः हज़ार पद सरकार ने जोड़े हैं ये सबसे बड़ा विवाद बनेगा आगे चलकर, क्योंकि अब हर अभ्यर्थी मांग करेगा कि हमारे भी पद जोड़िए, हमको भी नियुक्ति दीजिए, क्योंकि उनहत्तर हज़ार में एक लाख छियालीस हज़ार छात्र पास हैं, आपने छः हज़ार क्यों जोड़ा? छः हज़ार के बाद वाले जो अभ्यर्थी होंगे फिर वो मांग करेंगे, फिर उसके बाद वाले मांग करेंगे, जब तक कि टोटल एक लाख छियालीस हज़ार आप भर ना दें। तो ये मुझे लगता है एक बड़ी गलती सरकार ने की है और इसको लेकर हमेशा से विवाद रहेगा। और ये छः हज़ार जोड़ने का फैसला गलत है, क्योंकि उनहत्तर हज़ार का आपने विज्ञापन निकाला है, इसके बाद आप एक भी पद नया नहीं भर सकते। उनहत्तर हज़ार में जो गड़बड़ी हुई थी, जो गलत लोग थे उनको बाहर करिए, सत्ताईस परसेंट ओबीसी को आरक्षण दीजिए और इक्कीस परसेंट एस सी को आरक्षण दीजिए, ये नियम है। तो आपने गलत लोगों को चयनित कर लिया, उनको बाहर भी नहीं कर रहे हैं, नए लोगों को जोड़ रहे हैं, फिर छः हज़ार ही आप क्यों जोड़ रहे हैं, फिर आप बाईस हज़ार ही जोड़िए, क्योंकि बाईस हज़ार को लेकर भी तो बहुत सारे छात्र लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों, सरकार चाहे तो कुछ भी कर सकती है, वो संतानवे हज़ार पदों पर भर्ती निकाल सकते हैं। योगी जी इसे एक को नौ कर देंगे, नाम बदलने में एक्सपर्ट हैं, सीधे संतानवे हज़ार हो जाएगा, तो टेंशन बिल्कुल भी ना लें। इसी सरकार ने कहा था कि आरक्षण में कोई भी गड़बड़ी नहीं हुई है, सब कुछ सही से कर दिया गया है। अब सरकार मान रही है गलती और छः हज़ार सीट जोड़ रही है। यही सरकार कह रही थी कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ की सीटें उनहत्तर हज़ार में हम नहीं जोड़ सकते। ये दोनों परीक्षाएं अलग अलग हैं, एक में बहुविकल्पी था, एक में लिखित था, एक में पासिंग चालीस परसेंट पैंतालीस परसेंट था, एक में साठ परसेंट पैंसठ परसेंट था। तो दूसरी भर्ती के पद उनहत्तर हज़ार में कैसे जोड़ सकते हैं? अब ये जोड़ रहे हैं अड़सठ हज़ार की जो बाईस तीस हज़ार सीटें हैं उसी में से छः हज़ार उनहत्तर हज़ार में जोड़ रहे हैं, सत्तर हज़ार पर नई भर्ती निकाल रहे हैं। तो इनका कुछ भी भरोसा नहीं है, आज जो कह रहे हैं कल उस पर बदल जाएंगे। और मैं तो यही समझता हूँ कि सरकार जो चाहे वो कर सकती है। यदि मांग हो गई 28 दिसंबर को तो 97,000 जरूर आएगा। आप लोग आइए और इस धरना को सफल बनाइए। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.